Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Glam with mouli. आज मैं फिर से आपके साथ एक सुंदर सा ब्यूटीफुल सा makeup look शेयर कर रही हूँ गाइस। तो टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करेंगे, फटाफट से चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आप मेरी स्किन देख सकते हैं, मेरी स्किन अभी काफ़ी क्लीन है, क्लियर हो गई है काफ़ी। और सबसे पहले मैं अपना सी टी एम करूँगी। तो makeup में सबसे पहले हमें सी टी एम ज़रूर करना चाहिए, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है आपको। तो मैंने सबसे पहले यहाँ पर एक ये makeup मिस्ट है और मिस्ट काफ़ी अच्छा रहता है स्किन के लिए गाइस। ये रोज़ वाटर और ग्रीन टी के साथ था, सी वी वी का है और काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट है। तो मैंने अच्छे से इसे स्प्रे किया फेस पर और डैप डैप करके अच्छे से स्किन में पेनिट्रेट कर लिया था। इसके बाद नेक्स्ट मैंने वैसलीन का लिप थेरेपी लिया और अच्छे से लिप्स को मॉइस्चराइज़ किया। तो गाइस देखिए, जब भी आप makeup करें तो सब लिप को मॉइस्चराइज़ ज़रूर कीजिएगा, बिल्कुल भी इसे नहीं स्किप करना कि जब तक हम लिपस्टिक के स्टेप पर आएंगे हमारे लिप्स काफ़ी अच्छे से हाइड्रेट हो जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट मैंने मॉइस्चराइज़र में लैक्मे का nine to five day time ये क्रीम है, एक मॉइस्चराइज़र है काफ़ी अच्छा, विटामिन सी के साथ है, तो काफ़ी अच्छे से आपकी स्किन में ग्लो भी लेकर आता है और अच्छे से स्किन हाइड्रेट भी हो जाती है। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप डेफिनेटली इसे ले सकते हैं। काफ़ी लाइट वेट मॉइस्चराइज़र है, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, रिज़ल्ट बहुत अच्छा है गाइस इसका। तो मैंने अच्छे से इसको स्किन में अप्लाई किया। फिर मैंने यहाँ लिया था इनसाइट का प्राइमर, जो three three in one primer है, ऑयल फ्री प्राइमर है। तो मैंने अच्छे से इसे अप्लाई किया और काफ़ी अफोर्डेबल प्रोडक्ट लिए थे मैंने यहाँ पर। तो आज मैंने फाउंडेशन का यूज़ ना करते हुए यहाँ पर मेबलिन फिट मी का ये टिंट लिया था, जो कि काफ़ी अच्छा है गाइस। इसमें विटामिन सी भी है और एस पी एफ के साथ है, तो आपकी स्किन को ये देखिए प्रोटेक्ट भी करेगा सन से। और जैसे होता है कि फाउंडेशन ऑक्सीडाइज हो जाता है, ब्लैक पड़ जाता था, ऐसे भी कोई दिक्कत इसके साथ नहीं होती है क्योंकि इसमें देखिए अच्छे से इन्होंने सनस्क्रीन रखा है, विटामिन सी रखा है, तो स्किन को काफ़ी अच्छे से ग्लो भी देता है। और ये मेरी स्किन अकॉर्डिंग है गाइस, मतलब शेड आप अपनी स्किन अकॉर्डिंग शेड ले सकते हैं। अगर आप इसे डेली भी यूज़ करेंगे तो स्किन को बिल्कुल भी ये दिक्कत नहीं देगा। पर मैं फिर भी आपको यही कहूँगी कि डेली मत यूज़ कीजिए। और अगर आप करना भी चाहते हैं, जैसे कुछ गर्ल्स होती हैं जो स्किन उनकी इतनी फ्लॉलेस नहीं होती, तो वो थोड़ा सा चाहती हैं कि अच्छी हमारी स्किन रहे और एक स्किन केयर भी हो जाए, तो आप यूज़ कर भी सकते हैं। और देखिए आप कवरेज देख सकते हैं इस पर। अगर आप चाहते हैं इतनी कवरेज नहीं मतलब चाहिए हमें, कम चाहिए, तो आप इसमें थोड़ा सा प्रोडक्ट कम लगाइए और बहुत अच्छी आपको कवरेज दे देगा उसमें भी, और बिल्कुल अच्छे से आपकी स्किन को कवर करता है। और एक स्किन केयर है तो विटामिन सी के साथ है तो day by day by day ही आपकी स्किन में एक अच्छा ग्लो भी लेकर आएगा। तो दोनों ही चीज़ मैंने विटामिन सी की यूज़ करी थी। अगर आप दोनों ही ये प्रोडक्ट यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन काफ़ी ग्लो करेगी। जैसा आप देख सकते हैं मेरी स्किन अभी कितनी ग्लो कर रही थी। अभी रिसेंटली मैं ये वाला जो मॉइस्चराइज़र है इसे यूज़ कर रही हूँ और मेरी स्किन पर काफ़ी अच्छे से जाता है ये।
तो ये जो ब्यूटी ब्लेंडर था ये मेरा लैक्मे का था गाइज़ और काफ़ी अच्छा ब्यूटी ब्लेंडर है। डैप डैप करके मैंने अच्छे से पूरा अपना ये जो प्रोडक्ट था ब्लेंड कर लिया। इसके बाद मैंने लिया था इनसाइट का एच डी कंसीलर जो कि काफ़ी अच्छा है, कवरेज बहुत अच्छी है इसकी गाइज़। अगर आपके पास फाउंडेशन है तो आप इससे भी बेस का काम कर सकते हैं क्योंकि ये एक एच डी कंसीलर है और जो भी आपके डार्क स्पॉट वगैरह है उनको अच्छे से ये हाइड कर देगा। तो वैसे देखिए मुझे इतनी नीड नहीं थी, पर फिर भी थोड़ा सा ना आइज़ के नीचे रहता है तो कैमरे पर अभी आपको नहीं दिख रहा होगा पर मुझे दिख रहा था, तो मुझे थोड़ी सी नीड थी तो मैंने यहाँ इसे अप्लाई किया। पर मैंने बहुत कम क्वांटिटी अप्लाई की थी गाइज़। अगर आपको ज़्यादा नीड ना हो तो बहुत कम क्वांटिटी अप्लाई कीजिए। देखिए ज़्यादा क्वांटिटी अप्लाई करने से कुछ नहीं होता गाइज़, लेयर बनाने से कुछ नहीं होगा, आपका makeup केक ही होगा बस। तो लेयरिंग नहीं करनी होती हमें, बिल्कुल एग्जैक्ट अमाउंट लीजिए, मतलब पहले कम यूज़ कीजिए और अगर ज़रूरत है तो और लीजिए, नहीं तो रहने दीजिए। और अभी मैं यहाँ पे कलर बार का कॉम्पैक्ट ले रही हूँ और अपने फेस को मैं सेट कर रही हूँ। आप चाहे तो लूज़ पाउडर से भी कर सकते हैं और कॉम्पैक्ट है तो कॉम्पैक्ट से भी कर सकते हैं। तो मैंने कलर बार के कॉम्पैक्ट से अपने फेस को सेट किया। इसके बाद नेक्स्ट है मैं आईब्रो को फिल कर रही हूँ। मैंने यहाँ लिया था लियोन ब्यूटी का आईब्रो पैलेट। इसमें आपने देखा चार शेड हैं जो काफ़ी अच्छे हैं। मैंने यहाँ पर दो शेड मिक्स किए, डार्क ब्राउन, लाइट ब्राउन, और अच्छे से मैं इससे अपने आईब्रो फिल कर लूँगी। और देखिए कितने अच्छे से मतलब आईब्रो फिल हो जाएगी और बिल्कुल ओवर भी नहीं लगती, नेचुरल लगती है काफ़ी ब्राउन शेड के साथ। तो मुझे तो देखिए ब्राउन शेड के साथ ही फिल करना पसंद है। आप मुझे कमेंट करके बताइए आपको किस शेड से आईब्रो को फिल करना अच्छा लगता है। और अच्छे से आप मैं इससे आईब्रो फिल कर लूँगी और आईब्रो अच्छे से फिल हो गई थी, बिल्कुल बिल्कुल भी मतलब ओवर नहीं हुई। इसके बाद ये मैंने एंजल रोज़ की हेटेड विद लव पैलेट है, ये ऑनलाइन आपको मिल जाएगी गाइस। इसमें सिक्सटी थ्री शेड आपको मिलेंगे। तो अगर आप देखिए makeup करते हैं या आप क्लाइंट्स को भी makeup देते हैं तो डेफिनेटली आपके पास ये पैलेट होना ही होना चाहिए। इसमें आपको सारे शेड मिलेंगे, डार्क भी, न्यूड भी। तो मैंने यहाँ पर एक ऑरेंज सा शेड लिया था और अच्छे से मैंने इसे ब्लेंड किया। देखिए गाइस ये जो पैलेट है ना अफोर्डेबल प्लस रिजल्ट में बहुत अच्छी है, एकदम पिगमेंट पिगमेंटेड आई शेड है इसके। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी देखिए मेरी स्किन पर डस्ट नहीं हो रहे। तो मैं क्या करती हूँ गाइस, जितना इसमें जो ब्रश में प्रोडक्ट लेने के बाद एक बार डस्ट आउट ज़रूर कीजिएगा कि एक्स्ट्रा प्रोडक्ट निकल जाए, जितनी हमें नीड है उतना लीजिए। तो पहले मैंने ऑरेंज शेड लिया था, फिर मैंने अगेन उसमें एक थोड़ा सा पिंक शेड ऐड किया था, हल्का सा पिंक शेड था, आप देख सकते हैं अभी मैंने ब्रश में आपको दिखाया। और आप देख रहे होंगे हर बार मैं उसको डस्ट आउट करके यूज़ कर रही हूँ। इसके बाद गाइज मैंने थोड़ा सा डार्कर पिंक शेड लिया और मैंने थोड़ा सा एज बनाना बनाना था मुझे। तो देखिए, हम जब भी हम आई makeup करें तो मोस्टली क्या होता है बिगनर्स को थोड़ी सी दिक्कत परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो अगर आपको भी कुछ ऐसी दिक्कत होती है तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। आपके लिए मैं एक स्पेशल आई लुक पर वीडियो रेडी कर दूँगी और क्या आप किस तरीके से एक अच्छा आई लुक अचीव कर सकते हैं वो मैं आपको बता दूँगी। तो अभी मैंने आपने देखा, मैंने थोड़ा डार्कर शेड से एजेस बना लिए और मैंने कंसीलर लिया था और देखिए मैं किस तरीके से कट क्रीज कर रही हूँ, आपने देखा होगा। ये एक गाइडलाइन हमें मिल जाती है कि हमें यहाँ तक की अपनी कट क्रीज करनी है और आप इस तरीके से कर पाएंगे गाइज़। अगर देखिए आपको लग रहा हो कि मैं बहुत धीरे बोल रही हूँ कुछ ऐसा, तो गाइज़ मेरा गला बहुत ख़राब है अभी, पर आप लोगों के लिए तो वीडियो करनी है, तो इसलिए आज मैंने थोड़ा सा मेरी वॉइस आपको लग सकती है ऐसे, तो थोड़ा सा देखिए आप वीडियो पे कंसंट्रेट कीजिए और अगर कुछ समझ ना आए तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको उसमें आंसर कर दूंगी क्या आपको क्या समझ नहीं आया। और अगर फिर भी देखिए गाइस क्या होता है, कई बार हमें समझ नहीं आता तो थोड़ा सा मैं ये कहती हूँ रिपीट करके वीडियो को आप देख सकते हैं और आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि कैसे मैंने ये लुक अचीव किया था। तो गाइस देखा आपने, मैंने ब्यूटी ब्लेंडर लिया मिनी और जो कंसीलर था उसे थोड़ा सा वहीं डैप डैप करके ब्लेंड किया। उसके बाद मैंने गोल्डन शेड लिया और उससे अप्लाई किया। तो ड्रेस के अकॉर्डिंग आप मेरा शेड देख सकते हैं, मैंने डार्क डार्क कलर का शेड डाला हुआ था, तो मैंने यहाँ एजिस थोड़े डार्क रखे ड्रेस के अकॉर्डिंग और इसमें गोल्डन शेड भी था तो मैंने गोल्डन भी लिया था। तो काफ़ी मुझे तो देखिए ये I look अच्छा लग रहा था। आप बताइए आपको कैसा लग रहा है अभी इतना जो इतना मैंने क्रिएट किया है और काफ़ी अच्छे से देखिए I look achieve कर हो गया। और उसके बाद मैंने यहाँ लिया फेसेस कनाडा का एक काजल जो कि काफ़ी अच्छा है गाइस, इसमें आपको एक बफर भी मिल जाएगा। तो मैंने काजल लिया और इसको मैंने लाइनर की जगह अप्लाई किया। आज मैं लाइनर यूज़ नहीं कर रही हूँ इस लुक के लिए। तो आप देखिए जो बफर है कितने अच्छे से ना काजल को बफ कर देता है, मतलब स्मज लुक दे देता है। अगर देखिए आपको थोड़ा सा ऐसा होता है कि आप चाहते हैं एक स्मज वाला काजल का लुक पर आपको नहीं मिलता, तो आप डेफिनेटली इस वाले काजल को लीजिए, ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा इस लुक के लिए और काफ़ी अच्छा भी लगता है स्मज वाला काजल, आप देख सकते हैं गाइज़। और ये जो काजल है काफ़ी रिज़ल्ट में भी काफ़ी अच्छा है, बिल्कुल कोल ब्लैक है, स्मज प्रूफ है, वाटर प्रूफ है, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है वाला काजल। और आप देख सकते हैं मैंने कितना यूज़ भी कर लिया है इसको। मैं अपने क्लाइंट्स पर भी इसे यूज़ करती हूँ गाइस, मैं इनको makeup देती हूँ तो काफ़ी लोग मुझे पूछते हैं कि कौन सा काजल है, काफ़ी अच्छा है, तो मैंने बताती हूँ कि ये फेसेस कनाडा का काजल है। और इसके बाद नेक्स्ट मैंने लिया था स्विस ब्यूटी का ये लाइनर है, काजल या जो भी आप इसे देख सकते हैं, होलोग्राफिक आईलाइनर है ये। और इसमें आपको बहुत अच्छे शेड मिल जाएंगे। इसमें चार शेड आए हैं। मैंने यहाँ ब्लू का शेड लिया था, जो ब्लू भी लगता है और ग्रीन सा भी लगता है, कभी कभी पर्पल लगता है, तो काफ़ी अच्छे अच्छे इसमें शेड दिखते हैं। तो ये काफ़ी मैजिकल सा प्रोडक्ट मुझे लगा, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है इसको लगाना। तो मैंने यहाँ वाइट काजल या ब्लैक काजल को स्किप करके मैंने ये होलोग्राफिक लाइनर का यूज़ किया। इसके बाद मैंने मस्कारे में मार्स का मस्कारा लिया, डबल ट्रबल, और मैंने खाली इसके एक सिंगल मतलब वन स्टेप को लगाया था, सेकंड वाले को मैंने स्किप किया। इसमें टू स्टेप हैं गाइज, और ये आपकी जो लैशेज़ है उसे काफ़ी अच्छी वॉल्यूम दे देता है। इसके बाद मैंने यहाँ पर ये स्विस ब्यूटी का स्कल्पिड पैलेट लिया था और मैं अपने फेस को थोड़ा सा शार्प दिखाना चाहती हूँ, इसलिए मैं ये कर रही हूँ। इसे ब्राउजिंग करना कहते हैं, जो पाउडर से की जाती है वो ब्राउजिंग होती है गाइज, और जो हम क्रीम प्रोडक्ट से करते हैं, जैसे अगर आपने मेरी पहले वीडियो देखी होगी तो आपने देखा होगा मैं कई बार इस साइड का डुओ स्टिक यूज़ करती हूँ, तो वो फिर होता है कि हम कॉन्टोरिंग कर रहे हैं और इसे कहते हैं हम ब्राउजिंग कर रहे हैं। तो इससे क्या होता है गाइस, हमारे फेस पर एक शेडो क्रिएट होती है और काफ़ी अच्छे से हमारा फेस शार्प नज़र आता है। तो मेरे को यही था, जैसे मेरा फेस काफ़ी चबी है और उसको मैं थोड़ा सा शार्प दिखाना चाहती हूँ, तो मैंने ये इसलिए किया है। नेक्स्ट फिर मैंने मियोन का पैलेट लिया और इसमें से मैंने दो पिंक शेड को मिक्स किया और मैं उसे ही अप्लाई कर रही हूँ। अच्छे से मैं ब्लेंड ब्लेंड करके अप्लाई कर लूँगी गाइज़, और काफ़ी अच्छा ये पैलेट है, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है गाइज़ ये वाले पैलेट से। ब्लशर मैं मोस्टली इसी से ही लगाती हूँ, या फिर मैं लिपस्टिक या लिक्विड ब्लशर यूज़ करती हूँ, पर आज मैंने मियोन के पैलेट से ब्लशर यूज़ किया और आप देख सकते हैं मैंने किस तरीके से ब्लशर लगाया। अब लिपस्टिक में मैंने यहाँ दो शेड यूज़ किए गाइज़। मुझे ना मोस्टली दो शेड मिक्स करना काफ़ी अच्छा लगता है। एक था आई मैजिक का लिप शेड, तो एक ये न्यूड सा शेड था, काफ़ी मतलब ऑरेंज टाइप कुछ न्यूड था। और ये जो दूसरा था ये फेसेस कनाडा की लिपस्टिक है, जो मेरी फेवरेट है गाइज़। नेक्स्ट टाइम मैं इसे दोबारा परचेज़ करना चाहूँगी। शेड भी बहुत अच्छा है। इसका जो नाम है वो मैं आपको बता देती हूँ, उसे जो पहले मैंने यूज़ किया था उसको मुझे नाम अभी प्रॉपर याद नहीं है। तो ये था फ्लिकी फ़िल्टर शेड का जो नाम है वो ये है फेसेस वाले का, जो कि काफ़ी अच्छा है। लॉन्ग लास्टिंग लिपस्टिक, और आप देख सकते हैं दो लिपस्टिक के बाद मेरे जो लिप शेड है वो कितना अच्छा आया। और उसके बाद मैंने makeup फिक्सर लिया और अच्छे से अपने makeup को फिक्स कर लिया इसके साथ। और अब मैंने यहाँ इनसाइट का क्रीम हाइलाइटर लिया जो गोल्डन शेड में था। इसको मैं अपने फेस पर अप्लाई कर रही हूँ जिससे एक शाइन आएगी फेस में और हमारा makeup काफ़ी अच्छा लगेगा। और गाइस देखिए मैंने लैशेज़ भी अप्लाई कर ली थी, तो लैशेज़ मैंने ऑफ कैमरा लगाई थी और मैंने ये लैशेज़ आई मैजिक की यूज़ की थी। अच्छे से मैंने लैशेज़ भी लगा लिए। इसी के साथ makeup look कंप्लीट हो गया है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, makeup पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। Thank you.